तो आज हम बनाने वाले हैं गाजर का हल्वा तो गाजर का हल्वा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आजा किलो यानि की 500 ग्राम गाजर ले लिया है जिसे मैंने कुछ इस तरह से पील कर लिया है तो अब मैंने सारे गाजरो को कुछ इस तरह से कद्दू कस कर लिया है आपको इससे कद्दू कस करना है वो बड़े वाले साइट से जैसे कि आप देख सकते हैं आपको इस छोटे वाले साइट से नहीं करना है तो मैंने सारे गाजनों को कुछ इस तरह से कर लिया है अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर तो अब मैं इसे पांच मिनिट के लिए हाई फ्लेम पे पकाऊंगी ताकि गाजन अच्छे से गल जाए फिर उसके बाद हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे तो अब मैंने इसमें आधा लिटर दू दाट कर दिया है तो पांच मिनिट हो चुका है और मैंने इसे हाई फ्लेम पे पका लिया है अब मैं इसका फ्लेम लो कर दूँगी और इसे पकाऊंगी जब तक ये सूख न जाए तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम मावा ले लिया है जिसे खुआ भी कहा जाता है और थोड़ा थोड़ा काजो और बदाम ले लिया है इसे हम घी में रोस्ट करके डालेंगे मैं यहाँ पर एक कप चीनी ले लिया है आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखेगा अब मैं फ्लेम हाई कर दूँगी और इसमें चीनी आट कर दूँगी तो अब यह सूख चुका है और अब हम इसमें घी आट करेंगे आपको ड्राइफूल को कितना कमा कितना ज्यादा पतला करना है मोटा करना है कैसे करना है कि शेप में करना है वह सब आपको इस बटन से करना होगा आप उस स्विच से इसे कंट्रोल कर सकते हैं अब हम इसमें थोड़ा से अड़ा करके ड्राइफूल डालेंगे और फिर उसके बाद थोड़ा और इसे बूनेंगे और थोड़ा सा एलाइची पाउडर में इसमें आड़ कर रही हूँ अब हम इसे बस थोड़ी देख ले और भूलेंगे दो से तीन मिनिट तो अब गाजर का हलवा बिल्कुल रेडी हो चुका है अब हम इसे सर्फ करने चलते हैं अब मैं इसे ड्राइ फ्रूट के थुरू ऐसे डेकुरेट कर रहे हूँ तो हलवे में मैंने जितनी भी चीनी डाली उसमें से इतनी चीनी बच गई है और मैंने हलवे में एक चमच भर कर देशी घी आट किया था तो अब गाजर का हलवा बिल्कुल रेडी हो चुका है जैसा के से मैंने डेकुरेट कर दिया है और यह बिल्कुल अच्छी तरह से रेडी हो चुका है और ये खाने में भी बहुत अच्छा लग रहा है आप भी से बनाइए खाई और अपनी फामील के साथ एंजोई कीजिए और ये लिग दो लिक शेन अब्सक्राइब मैं चैनल और क्लिक बेल आइकन अलसो थैंक ये फो वाचिक मैं वीडियो प्रशूच्चा लुटूख लुक्डाइब झाल लुक्ड़ मैं अप्रो वाच्टनाएब काली बंग्टनाएब की चैनल प्रिक क्लिक बादादूच्चावग मैं वाच्टा ये प्रादा अगियो आएप बहुत अजोवत अवैं अवाध।